हेलो दोस्तों, welcome back at Formula Based Trader, a journey of learnings to excel your earnings. जो भी नए लोग हैं उनको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बहुत ज़रूरी है। आप बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हो जो आपकी ट्रेडिंग जर्नी को प्रॉफिटेबल बना सकती हैं। और जिनको भी टेलीग्राम और इंस्टाग्राम ज्वाइन करना है वो डिस्क्रिप्शन से दिए हुए लिंक से ज्वाइन करेंगे, नहीं तो आपके साथ में फ्रॉड हो सकता है। तो शुरू करते हैं, मंडे के लिए बात कर लेते हैं मार्केट की कैसी रह सकती है। उससे पहले एक बात बड़े अच्छे से आप समझना इस चीज़ को, ये मेरा व्यू है मंडे के लिए मार्केट का, आपका अलग हो सकता है, मैं गलत हो सकता हूँ। अपने ट्रेड का, अपने प्रॉफिट एंड लॉस के आप खुद जिम्मेवार होंगे। ये मैं मंडे के लिए डिस्क्लेमर डाल रहा हूँ, फिर मैं आगे बात करूँगा आपके साथ में, ठीक है। बहुत ध्यान से समझना, वीडियो लंबा होगा, पूरा देखना तभी आपको समझ आएगा व्यू। साथ में बहुत सारी लर्निंग है, ध्यान से समझना। मार्केट ने क्लोज कहाँ दिया? 45,156 के आसपास, ये 8 दिखा रहा है, ठीक है, 56 के आसपास आई है क्लोजिंग सेटलमेंट के बाद में। 45,145 के ऊपर जो हमारी टारगेट था उसके ऊपर मैंने कहा था मेरे को अपसाइड के ट्रेड में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना मैं ले रहा हूं। इसने ऊपर बेशक 150 पॉइंट्स का मूव दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे को नहीं था ट्रस्ट, मैंने नहीं लिया ट्रेड। इसकी क्लोजिंग सपोर्ट के ऊपर है, मानता हूं। हाई इसने कहाँ का लगाया? 45,383 का इसका हाई था और क्लोज आके हुआ 45,156 के आसपास। अब मंडे को क्या करेगा, ध्यान रखना एक चीज का, सबने bullish मूव बना लिया है, कोई 46,000, निफ्टी का 20,000, पूरे न्यूज चैनल ने 20,100 है। मेरा फिलहाल ऐसा कोई व्यू नहीं है। मंडे को हो सकता है कि यहां जैसे चला जाए, यहां जैसे आ जाए, इसको आना नीचे ही है, अभी ऊपर जाने की इसके लिए परमिशन नहीं है। ये मेरा व्यू है, मैं गलत हो सकता हूं, जरूरी नहीं है कि 2 महीने सही हो रहा हूं तो मंडे को भी सही होऊंगा। जी ट्वेंटी की वजह से ऊपर जा रही है मार्केट, जाने दो। मैं अभी इतना ज़्यादा कन्विंस नहीं हूं अपसाइड के लिए। अपसाइड के लिए मार्केट फ्लैट ओपन होती है, यहां तक का पहला टारगेट मान सकते हो आप अपसाइड के लिए, ठीक है, यहां तक का टारगेट आ सकता है, इसको क्रॉस करके यहां तक पहुंच सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में मैं अपसाइड का ट्रेड एटलीस्ट प्लान करूंगा इसके ऊपर। कोई लेवल हो, कोई टारगेट आपको दिखे ना दिखे, जब आपको मार्केट 45,450 के ऊपर में मार्केट ट्रेड करती हुई दिख जाए, आप अपसाइड के लिए प्लान कर लेना, इसका स्टॉप लॉस रख के ट्रेल करना, अच्छे टारगेट मिल जाएंगे, बहुत मिल जाएंगे। मैं आपको ड्यूरिंग the market update कर दूंगा। अगर इसके ऊपर सस्टेन करके ट्रेड करना शुरू करा तो ठीक है, मैं अभी नहीं बता रहा हूं अपर के लेवल क्योंकि कोई फायदा नहीं है। डाउन साइड के लिए मैं आपको ये लेवल बता रहा हूं, 44,940 सपोर्ट है बिल्कुल, बट ये सपोर्ट को आप ध्यान में रखना, मार्केट यहां आके बाउंस करेगी, पर इसके बाउंस प्राइस पता क्या होगा, 44,910 के आसपास से। नोट कर लो, कॉपी पेन लेके, लिखा नहीं हुआ है। ये कैंडल सपोर्ट क्या है, 44,940 सपोर्ट है, बट यहां पे जब कैंडल आएगी तो बाउंस करेगी कहां से, नीचे को बिग निकाल के 44,924 से 910 के बीच में आके बाउंस करके प्राइस एक्शन बनाती है। अपसाइड का ट्रेड लेना, आपको 15 मिनट के अंदर अंदर वो कैंडल यहां पहुंचा देगी। इतना बड़ा बाउंस है यहां पे। बेशक मार्केट नीचे गिरे बाद में, जैसे होता है ना कि बॉल को, कॉस्को की बॉल को नीचे फेंको, जमीन पे लगती है तो वहां से बाउंस करेगी, तो यहां से बाउंस आएगा। अगर बाई चांस अगेंस्ट चला गया, मान लो सीधी कैंडल ब्रेक कर रही है, तो इसके नीचे स्टॉप लॉस रख के चुपचाप निकल जाना, चुपचाप एग्जिट कर जाना। इसके नीचे का स्टॉप लॉस रख के, बहुत छोटा स्टॉप लॉस है इसके मुकाबले, आपके अगेंस्ट जाना है पाँच सात सौ रुपए का भी नहीं है। कोशिश करो, जितने लोग हैं जो बोलते हैं मेरे को कि मेरा लॉस हो रहा है सर, मेरे पास पैसा नहीं है, मैं मार्केट में लॉस ही करता हूं, आप सिंगल लॉट से ट्रेड करना शुरू करो, आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। ट्रस्ट मी, लेवल्स आपको मिलते हैं, ट्रस्ट करके काम करोगे फायदा होगा। अगर 44,854 को ब्रेक करेगी तो आपको 44,678 दिखाएगा। आप बोलोगे यार पूरी मार्केट अपसाइड के लिए bullish है, आप क्या बता रहे हो यार, वो ठीक है, वो मेरे को लग रहा है, मैं क्या करूं, मेरे को दिख रहा है, मैं झूठ तो बोल नहीं सकता, मेरे को लग रहा है आपके सामने लेवल्स हैं, लेवल्स के हिसाब से ट्रेड करना। अगर बाई चांस मार्केट ने 45,455 के ऊपर ट्रेड करना शुरू कर दिया, इसको सस्टेन होके यहां से ऊपर ट्रेड करना शुरू कर दिया, आप अपसाइड के लिए प्लान करना। During the market I will promise to you, मैं आपको ऊपर के टारगेट दे दूंगा, फॉर श्योर दे दूंगा अपसाइड के लिए टारगेट। बट फिलहाल मेरे को अंदर अंतरात्मा नहीं आप बोल रही है कि मैं आपको ऊपर के अभी टारगेट दूं, एटलीस्ट bank nifty में। छोटी सी बात है, इसके लिए ब्रेक करना, एक कैंडल में ब्रेक कर दी यहाँ पे तो ये नहीं कि ट्रेड ले लिया, प्राइस एक्शन बनना चाहिए। ट्रेड कैसे लेते हैं, बहुत सारे लोग पूछते हैं, ट्रेड ऐसे लेते हैं, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन कैंडल, जब ये ब्रेक करेगी, इसको ब्रेक करेगी इस हडल को, तो अपसाइड का ट्रेड लेंगे।
ये है जेन्युइन तरीका ट्रेड लेने का, ठीक है। और ये है ट्रेड, यहाँ पे गया सीधा एक कैंडल ने ब्रेक करा, दूसरी कैंडल सीधा नीचे। मार्केट को ठंडे दिमाग से देखना है, फायदा ही देगी, ठीक है। इतना सा है। निफ्टी की बात करते हैं, दिल पे पत्थर रख के ऊपर की लाइन मैंने डाल दी है, अभी मेरा मन नहीं है, ठीक है। मार्केट क्या होगा, पहली बात तो इसको पार कर लेगी, 90,865 को पार कर लेगी और यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के ट्रेड करना शुरू कर देगी। एक कैंडल तो नहीं जाएगी यहाँ पे, एक कैंडल चली जाएगी तो तो सीधे सेल कर देना ऊपर से, तब तो मतलब सेल करना बनता है अगर एक कैंडल ही चली जाती है ऊपर। फिर इसको यहाँ तक आना है, फिर चाहे यहाँ से ऊपर जाएगी। बट मान लिया कि नीचे यहाँ से अपनी जर्नी शुरू करती है तो अपसाइड के लिए आपका मैक्सिमम टारगेट रह सकता है। इसको ब्रेक करती है, सडनली यहाँ पे ट्रैप करती है लोगों को, सीधा पुट साइड का ट्रेड ले लेना। पुट साइड में अच्छे टारगेट हैं। और अगर यहाँ पे सस्टेन होती है, प्राइस एक्शन बनाती है, वैलिड तरीके से अपसाइड को ब्रेक करती है। वैलिड तरीका क्या होता है, अगेन वैलिड होता है ये, एक कैंडल गई गई, पुश किया, नहीं जा पाई, डाउन साइड को आई, नहीं जा पाई, ब्रेक करा। अब अपसाइड के लिए ट्रेड कब बनता है, यहाँ पे अपसाइड के लिए ट्रेड बनता है जब भी मार्केट इस कैंडल ने ब्रेक करा था अपसाइड के लिए, इसके लिए इस कैंडल के ऊपर, क्योंकि इस कैंडल में बहुत ज्यादा वायर्स आए थे, यहाँ कैंडल को पहुंचाया और मार्केट सीधा नीचे, यही हुआ था। अब जब इस कैंडल का ब्रेकआउट आएगा, जिस कैंडल में ज्यादा पोटेंशियल थी, उस कैंडल के ऊपर जब मार्केट निकलेगी तो अपसाइड के लिए ट्रेड लेना है, आपका डाउन साइड में यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा उस कैंडल पे। ऐसे ही नहीं भागना है कि अच्छा जा रही है फटाफट ले लो, वेट करो वेट करो, एक ट्रेड मिलेगा, दो रुपए कम मिलेंगे, श्योर शॉट मिलने चाहिए। हड़बड़ी में तुक्के में कोई ट्रेड करने से कोई फायदा नहीं है, एक दिन आपको मजा दे देगा, बाकी आपकी सारी कैपिटल को उड़ा देगा, फिर बोलते हैं कि जीरो हो गया। ऑप्शन कुआँ है, आपको खा जाएगा। इतना पेशेंस के साथ में आराम से करोगे ट्रेड, कोई दिक्कत नहीं है। क्या होगा अपसाइड के लिए इसको ब्रेक करा, सस्टेन करा, आपका टारगेट 19,900 और 19,942 मैक्सिमम मंडे के लिए। जब तक मार्केट 19,610 तक नहीं आएगी तब तक मैं 20,100 का सपना नहीं देखूँगा, ठीक है। न्यू एज ट्रेडिंग सीखो। ओल्ड स्कूल टीवी पे बैठ के बोल रहे हैं कि 20,100, 21,000, चले जाओ भैया उनके चक्कर में सब लूटेंगे। मेरे को तो डाउट है कि कहीं गैप डाउन ही ना खुल जाए मंडे को मार्केट, ठीक है। मैं ये सब चीज़ें बोलता नहीं हूँ क्योंकि फिर लोग जज करना शुरू कर देते हैं, ये नहीं सोचते कि लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा है। मार्केट गैप अप ओपन हुई, यहाँ पे ओपन होती है, प्राइस एक्शन बनाती है और सस्टेन करती है, तब मैं ऊपर के लिए जाऊँगा, तब मैं अपसाइड के लिए प्लान करूँगा। मूड नहीं बनाना है कि नीचे जाना है। ये मेरा व्यू है ओवरऑल मार्केट के स्ट्रक्चर को देख के जो इसने माहौल बना रखा है। पूरा दिन भर मार्केट ने पूरा प्रैक्टिस करी, ऊपर गई, यहाँ से ब्रेक करा, ठीक है अच्छी बात है, यहाँ गई और ऑलमोस्ट यहाँ से कब से बात करें, 11 बजे से लेके साढ़े तीन बजे तक मार्केट इसी हडल के बीच में रह गई। यहाँ क्या हुआ, यहाँ पे फाइनल डील हो चुकी है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। ये मैंने अपने लर्निंग ग्रुप में बहुत डिटेल में शेयर करा हुआ है इसके बारे में। जब तक 19,629 610 तक नहीं आती है मार्केट, तब तक मैं 20,100 के सपने नहीं देखूंगा फिलहाल के लिए। ये मेरा व्यू है, ठीक है, गलत हूँगा कोई बात नहीं, मार्केट में मैं कोई वो थोड़ी हूँ कि बहुत बड़ा खलीफा हूँ कि मैं गलत नहीं हो सकता हूँ, बिल्कुल हो सकता हूँ, पर ये मेरी सोच है, मेरे को ऐसा लगता है। और पुट साइड के लिए इस हडल के नीचे अगर मान लिया 19,810 से लेके 19,795, नंबर याद लिख रहा है, कॉपी पे लिख लिया करो, कुछ नहीं जा रहा, ठीक है। 19,810 से लेके 19,795 इसके बीच में मार्केट आती है, बाउंस लेती है, तो अपसाइड के लिए आपको एक ट्रेड बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। बट अगर मार्केट ने 19,795 को ब्रेक करा, ये मैं लेवल बोल रहा हूं, तो आपको ये ठीक है, ये मेरा लेवल है, ये अच्छी बात है, इसको भी ब्रेक करेगा और यहां तक आपको मिलेगा, यहां आके बाउंस करेगा सीधा। ये तुक्के नहीं है, ये स्टडी है। अब मैं क्या बताऊं आपको कि ये कहाँ मिलेगी, आपको लगेगा कि यार ये क्यों कहाँ से आ गया, ये यहाँ मिलेगी, ठीक है। ये मैं ये येलो लाइन डाली है, काउंट करना 19,745, मतलब गिरी तो यहां से पहले कोई स्टॉपेज नहीं है, अगर यहां से गिरी, ठीक है, यहां तक आएगी, 730 तक पहुंच सकती है मार्केट, और 19,730 को ब्रेक करेगी तो 19,696 यहां तक पहुंचेगी मार्केट। जब भी मार्केट 19,696 को ब्रेक करेगी और यहां पे 5-7 मिनट सस्टेन करेगी तो मार्केट आपको मेरे लेवल पे दिखेगी 19,629 से लेके 19,610 तक, ठीक है। और ये मेरा व्यू है डाउन साइड के लिए। अगर मंडे को मार्केट 19,745 के आसपास आती है यहां से और इस एरिया के बीच में कहीं भी बाउंस लेती है, मैं अपसाइड के लिए प्लान कर सकता हूं, यहां से मैं कर सकता हूं प्लान अपसाइड के लिए, बिल्कुल कर सकता हूं, ठीक है। अगर मार्केट यहां पे मिलती है 19,783 के आसपास, मैं अवॉइड करूंगा अपसाइड के लिए ट्रेड लेना। अपसाइड के लिए ट्रेड करूंगा कहां से प्लान, 19,745 से और 19,730 के बीच में अगर मेरे को मार्केट मिलती है, I will plan for upside, क्योंकि मेरे पास बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस है। बट जैसे ही 19,696 को ब्रेक करके ट्रेड करना शुरू करेगी, मेरे को 19,629 और 610 नजर आएंगे। जब ये नजर आएंगे तो फिर हम प्लान करेंगे आगे का कि हमें अपसाइड के लिए 20,000 के सपने देखने हैं कि नहीं देखने हैं। गलत गाइड नहीं करूंगा मैं कभी भी, टिप वाला कोई काम नहीं है, जो भी है दिल से है, क्लियर कट है, जो मेरे को लगता है मैं आपके साथ शेयर करता हूं, और वो आपको जो शेयर करता हूं उसका रिजल्ट आपके पास ही है। एक बात मेरे को आप दिल पे हाथ रख के बताना, सब चीजें लर्निंग वीडियो आपके लिए आती रहेंगी। अभी थोड़ा सा बिजी चल रहा हूं, बस वो थोड़ा शेड्यूल से इससे निकल जाऊं 10 15 20 दिनों में, उसका लर्निंग वीडियो आती रहेंगी। मेरे को एक कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग, आप लोगों की मैंने ओवर ट्रेडिंग ख़त्म कर दी ना, मेरे को ये आपका एक आंसर चाहिए आपका कि मैंने आपकी ओवर ट्रेडिंग और बिना लॉजिक के ट्रेड लेना बंद करवा दिया ना आप लोगों का, जितनी आप फैमिली हो, ये कमेंट करके आप ज़रूर बताओगे मेरे को, ठीक है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो यार, कर लो भाई को फॉलो इंस्टाग्राम पे।